हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डाउट क्लियरिंग सेशन करने वाले हैं। सर्कल लेसन में मैंने आपको 10.1 और 10.2 को सॉल्व करने के लिए बोला था, है ना। तो उसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस थे जो बच्चों को समझ में नहीं आए। तो हम 10.1 में से थर्ड क्वेश्चन पहले देखने वाले हैं, ठीक है। तो देखो, इस क्वेश्चन में पूछा था tangent P Q at a point P of a circle. तो उसने बोला एक सर्कल है और उसके एक पॉइंट पी के ऊपर टेंजेंट बनाया। तो आपको दिखा रहा होगा मैंने एक सर्कल बनाया और सर्कल के पॉइंट पी के ऊपर टेंजेंट बना दिया। और आपको पता हो कि जब भी आप टेंजेंट बनाते हो वो एक 90 का एंगल बनाते हो, तो वही सब मैंने यहाँ पे शो करा और एक ट्रायंगल यहाँ पे फॉर्म हो गया। वो क्या बोल रहा है, of a circle of radius 5 centimetre. उसने बोला है कि रेडियस जो है सर्कल के 5 है, तो मैंने यहाँ पे इसको 5 सेंटीमीटर शो किया। A line through a centre O at a point Q, तो यहाँ से एक क्यू पॉइंट से वो टेंजेंट बनाया था, ऐसा उसका कहना है। और ओ क्यू का डिस्टेंस जो है वो 12 होना चाहिए, तो ये भी आपको गिवन है। तो बस आप सामने तो आप काफ़ी इजीली सॉल्व कर सकते हो। आपको दिख रहा है कि यहाँ पे एक राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है और राइट एंगल ट्रायंगल का ये क्या है हमारा हाइपोटेनस, है ना। 90 के अपोजिट वाली जो साइड होती है ट्रायंगल की वो क्या होती है, हाइपोटेनस होती है। तो आप डायरेक्टली पाइथागोरस थ्योरम का यूज़ करोगे और इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो आपकी पी क्यू की वैल्यू वहाँ से फाइंड आउट हो जाएगी। तो I hope आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करना आना चाहिए। कुछ भी डाउट रहता है तो फिर से मुझे पूछ सकता हो। सेकंड, उसके बाद हम लोग देखने वाले इसी EXERCISE में से, इस EXERCISE में से नहीं, 10.2 EXERCISE में से सेवन्थ क्वेश्चन है ना, वो भी क्वेश्चन काफ़ी बच्चों को समझ में नहीं आया था, तो उसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखो इसने क्या बोला था, two concentric circles are of radii 5 centimetre and 3 centimetre. Concentric का मतलब क्या होता है, एक ही पॉइंट से निकाले हुए सर्कल, है ना। तो मैंने एक कॉमन पॉइंट ले लिया पॉइंट ओ, वहाँ से एक सर्कल बनाया जिसकी रेडियस है 3 सेंटीमीटर और वहाँ से दूसरा सर्कल बनाया जिसकी रेडियस है 5 सेंटीमीटर, जैसे कि उसने बोला था। Find the length of the chord of the larger circle, बड़े वाले सर्कल के कॉर्ड को फाइंड आउट करने के लिए बोला है which touches the smaller circle. तो आपको पता ही है जब भी कोई एक कॉर्ड जो है वो इस तरह से आप फाइंड आउट करोगे और वो एक सर्कल को टच करेगी, है ना, तो वो इस बड़े वाले सर्कल के लिए तो कॉर्ड बनी, है ना, बट छोटे वाले सर्कल के लिए वो टेंजेंट बन रही है। क्यों टेंजेंट बनेगी? क्योंकि अगर एक ही पॉइंट से टच करने के जाने वाली कोई भी लाइन होती है तो उसको हमने क्या बोला है, टेंजेंट बोला है। तो इसने बोला था कि वो लार्जर सर्कल जो है वो स्मॉलर सर्कल को टच करते हुए जाएंगी वो कॉर्ड, है ना, और इसीलिए मैं इस कॉर्ड को क्या बोल सकता हूँ, टेंजेंट बोल सकता हूँ। और हमें पता है टेंजेंट का रेडियस के साथ में एंगल कैसा बनता है, 90 डिग्री, है ना। तो इसके अलावा आपको एक और चीज़ पता है कि जब भी आप एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करो on a chord, है ना, perpendicular drawn from the centre on a chord is a bisector of a chord. ये भी हमें एक पता है जो हमने नाइन्थ में पढ़ा हुआ है। अगर आप परपेंडिकुलर बनाओगे कॉर्ड के ऊपर सेंटर से तो वो उसका क्या होता है, बाइसेक्टर होता है। तो देखो उसने पूछा क्या था हमें, find the length of the chord, chord का लेंथ पूछा हुआ है, है ना, तो वो हम इससे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये जो बड़ा वाला आपका सर्कल है इसका रेडियस कितना होगा, 5 सेंटीमीटर। तो ये हमें पता है कि ये 5 सेंटीमीटर है, ये भी पता है हमें 5 सेंटीमीटर है, है ना। तो इन सब चीज़ों का यूज़ करके हम इसको कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं वो थोड़ा सा देखो अभी। उसके बाद ये जो छोटा सर्कल है ये उसका रेडियस हुआ कौन सा, ओ ए, तो ये भी हमें पता है 3 सेंटीमीटर। तो आपको ज़्यादा क्वेश्चन तो समझ में आ ही गया होगा। ये वैल्यू हमें पता है, ये वैल्यू भी हमें पता है, तो फिर से आप पाइथागोरस थ्योरम निकाल के ए क्यू को फाइंड आउट कर सकते हो, और ए क्यू जितना ही होगा उसका डबल कर दोगे तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे पी क्यू मिल जाएगा, और हमें पी क्यू ही उसने फाइंड आउट करने के लिए बोला है। तो I hope आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आया होगा। यहाँ पे कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ की, perpendicular drawn from the centre on a chord is a bisector of a chord. तो आप पहले यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लगा के ए क्यू फाइंड आउट करोगे और बाद में ए क्यू को डबल कर दोगे तो आपको मिल जाएगा पूरा पी क्यू, है ना। इस तरह से यहाँ पे मैंने मेथड इसकी करके दिखाई है, आप इसको करके देखो और फिर भी अगर डाउट आ रहा है तो आप मुझे डायरेक्टली पूछ सकते हो, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो स्टूडेंट्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है 10.2 EXERCISE में से नाइन्थ, नाइन्थ वाला क्वेश्चन भी काफ़ी बच्चों को समझ में नहीं आया था, तो उसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। In the given figure X Y and X dash Y dash are the parallel tangent. तो उसने बोला है कि एक सर्कल है उसके ऊपर हमने दो टेंजेंट बनाई, एक टेंजेंट को नाम दिया एक्स वाई, एक को नाम दे दिया एक्स डैश वाई डैश, और दोनों टेंजेंट एक दूसरे के साथ पैरेलल है, दिख रही है, हमने डायग्राम में भी वही शो किया, to a circle with the centre O and another tangent A B with the point of contact C. एक और टेंजेंट है ए बी नाम का जो सी पॉइंट में टच कर रहा है। तो इस तरह से एक डायग्राम यहाँ पे बन रही है, intersecting X Y at A and X dash Y dash at B, ठीक है, इस तरह से। तो उसने बोला है कि ये जो एंगल यहाँ पे बन रहा है कौन सा, ए ओ बी, मतलब ये वाला एंगल, इसका मेजरमेंट 180 आपको प्रूव करके दिखाना है। तो सिंपल है, देखो किस तरह से करेंगे। सबसे पहले तो हम लोग क्या करने वाले हैं वो आपको बता देता हूँ। मैं क्या करूँगा, इस वाले ट्रायंगल को इस वाले ट्रायंगल के साथ कॉन्ग्रुएंट दिखाऊंगा और ये ट्रायंगल को इस ट्रायंगल के साथ कॉन्ग्रुएंट दिखाऊंगा। तो कैसे दिखा सकते हैं, बहुत ही सिंपल है। आपको पता है कि एक सिंगल पॉइंट से आप सर्कल के ऊपर अगर दो टेंजेंट्स बनाते हो तो दोनों टेंजेंट्स एक दूसरे के साथ इक्वल होती है, है ना, हमने पढ़ा था। तो यहाँ पे पी ए जो है वो ए सी के साथ इक्वल हो जाएगा, सही है। उसके बाद ओ पी और ओ सी ये दोनों रेडियस ऑफ सर्कल है, है ना, तो ओ पी और ओ सी दोनों इक्वल होगा। और उसके बाद ओ ए जो है वो तो कॉमन साइड है, है ना। तो इस तरह से मैं इन दोनों ट्रायंगल को इक्वल दिखा सकता हूँ। और इसका मतलब क्या हो गया, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, दोनों एंगल एक दूसरे के साथ इक्वल हो जाएंगे।
सिमिलरली करके आपको अलग से लिखने की जरूरत नहीं है, आप सिमिलरली करके लिख सकते हो triangle B O C congruent with B O Q हो जाएगा। क्यों? यहाँ पे भी सेम वही है, O C equal to O Q, O B is common side and Q B equal to B C, है ना। तो यहाँ से मैं इन दोनों को इक्वल दिखा दूंगा, तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये जो मेरा एंगल है ये एंगल इस वाले एंगल के साथ इक्वल हो गया। समझ में आया आपको यहाँ तक? अब इसके बाद देखो पी क्यू एक डायमीटर है, है ना। अगर पी क्यू डायमीटर है तो इसका मतलब इस सब की एडिशन कितनी आनी चाहिए, 180, क्योंकि यहाँ पे सेमी सर्कल बन रहा है फिर, है ना। तो मैं यहाँ पे इसको मैंने वही सब यहाँ पे सामने लिखा हुआ है, है ना। ये तो मैंने इक्वल दिखा दिए एंगल जो मैंने आपको अभी समझाया। और पी ओ क्यू, क्योंकि एक डायमीटर है, पी ओ क्यू क्यों मैं डायमीटर क्यों बोल सकता हूँ, क्योंकि ये दोनों पैरेलल लाइन है, है ना, ये दोनों पैरेलल लाइन है और पैरेलल लाइन को ज्वाइन करने वाला जो भी आपका सेगमेंट होता है, इस तरह से आपने वो दिखाया, तो ये भी 90 का एंगल बनाएगा, ये भी आपका 90 का एंगल बनाएगा, है ना। तो इसका मतलब ये क्या हो गया, हमारा डायमीटर हो गया। और P O Q, P O Q अगर हमारा डायमीटर है तो मैं क्या बोल सकता हूँ कि जो यहाँ पे ये चार एंगल फॉर्म हो रही है, चारों एंगल की एडिशन कितनी आनी चाहिए, 180, है ना। तो वही मैंने यहाँ पे लिखा हुआ, P O A plus C O A plus C O B plus Q O B equal to 180। सबकी एडिशन अगर 180 आ रही है तो इसमें हमारे दो एंगल इक्वल ही है, मैंने अभी बोला था पी ओ ए और सी ओ ए, ये दोनों एंगल एक दूसरे के साथ में इक्वल है। तो मैं यहाँ पे 2 टाइम्स ऑफ सी ओ ए लिख सकता हूँ और सी ओ बी क्यू ओ बी भी इक्वल है, तो मैं यहाँ पे 2 टाइम्स ऑफ सी ओ बी लिखता हूँ। सी ओ ए ही क्यों लिखा, सी ओ बी ही क्यों लिखा, वो भी समझो। मैंने यहाँ पे सी ओ ए ही क्यों लिखा, क्योंकि ये एंगल मेरे ए ओ बी के अंदर आ रहा है जो मुझे चाहिए, है ना। तो इसीलिए मैंने ए ओ सी और बी ओ सी को ही कंसिडर किया ताकि इन दोनों का एडिशन मैं यहाँ पे ए ओ बी के फॉर्म में ले सकूँ, और वही मैंने यहाँ पे किया है। तो 2 times of C O A plus 2 times of C O B equal to 180। तो यहाँ से 2 को कॉमन निकाल के इक्वल टू से उधर लेके जाओगे तो 180 डिवाइड बाय 2 मतलब ये हो जाएगा 90, और सी ओ ए और सी ओ बी की एडिशन कितनी हो जाएंगी हमारी ए ओ बी। तो इस तरह से मैं प्रूव कर सकता हूँ कि एंगल ए ओ बी जो है वो 90 डिग्री का हो जाएगा। तो I hope आपको यहाँ तक के ये पॉइंट समझ में आया होगा। इसके बाद थोड़े हमारे डिफिकल्ट वाले दो क्वेश्चन बच रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 12 और क्वेश्चन नंबर 13, है ना। तो उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना रहा हूँ और वो भी मैं अपलोड कर दूंगा। तो आप पहले क्या करो, इतने क्वेश्चन कर लो और इसके बाद तुरंत ही मैं दूसरा क्वेश्चन वीडियो भी अपलोड कर दूंगा, क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाती है ना, इसलिए ठीक है। तो I hope आपको यहाँ तक समझ में आया होगा और इतने क्वेश्चन में कुछ डाउट आ रहा है तो मुझे पूछ सकते हो।